योगफल ज्ञात करें पंद्रह धन ऋण छियालीस धन उनतीस। तो यहाँ पर हमें पंद्रह ऋण छियालीस और उनतीस का योगफल ज्ञात करना है। तो चलो मैं संख्या रेखा की मदद से इन्हें जोड़ने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर ये संख्या रेखा मैं बना लेता हूँ और संख्या रेखा पर हम शुरू करेंगे, हम शुरू करेंगे यहाँ शून्य से। अब सबसे पहले हमें यहाँ पर पंद्रह चाहिए, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ कि सबसे पहले हमें चाहिए पंद्रह। तो पंद्रह जो है वो एक धनात्मक संख्या है, यानी कि वो शून्य के दाईं तरफ होगी इस संख्या रेखा पर। तो शून्य से यहाँ दाईं तरफ हम आगे चलते हैं और समझो कि यहाँ तक हम पहुंच जाते हैं पंद्रह तक। तो ये है पंद्रह। अब हमें इस पंद्रह में, इस पंद्रह में हमें जोड़ना है, इस पंद्रह में हमें जोड़ना है ये ऋण छियालीस। तो यहाँ ऋण छियालीस को हमें जोड़ना है पंद्रह में। तो अभी हम पहुंचे हैं पंद्रह तक, यानी कि हम हैं अभी यहाँ पर, और यहाँ पर हमें अगर ऋण छियालीस को जोड़ना है, यानी कि हमें छियालीस स्थान बाईं तरफ जाना होगा, क्योंकि ये है ऋण छियालीस और ऋणात्मक संख्या के लिए हमें जाना होता है बाईं तरफ। तो अब मैं यहाँ से छियालीस स्थान बाईं तरफ जाता हूँ, तो यहाँ से छियालीस स्थान हम चलते हैं बाईं तरफ। तो समझो कि ये है छियालीस स्थान बाईं तरफ, तो ये हो गए ऋण छियालीस। तो अब हम पहुंच गए हैं यहां तक। और ये संख्या कौन सी है ये हम कैसे पता कर सकते हैं? तो यहां पर तुम देखो तो इस नीले एरो की लंबाई है पंद्रह और इस हरे एरो की लंबाई है छियालीस। और अब अगर हमें यहां से लेकर यहां तक इस गुलाबी एरो की अगर लंबाई चाहिए तो हमें इस हरी लंबाई में से ये नीली लंबाई घटानी होगी, यानी कि जब हम छियालीस में से पंद्रह घटाएंगे तो हमें इस गुलाबी एरो की लंबाई मिल जाएगी। तो यहां पर हमें छियालीस में से घटाने हैं पंद्रह, तो देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो छह में से पांच घटाने पर हमें मिलता है एक और चार में से एक घटाने पर हमें मिलता है तीन। तो छियालीस में से जब हम पंद्रह घटाएंगे तो हमें मिलेगा इकतीस, यानी कि इस गुलाबी एरो की जो लंबाई है वो है इकतीस। लेकिन ये यहाँ पर शून्य से इकतीस स्थान बाईं तरफ है, यानी कि ये जो संख्या है यहाँ पर ये होगी ऋणात्मक, तो ये होगी यहाँ पर ऋण इकतीस। तो यानी कि ये जो पंद्रह धन ऋण छियालीस है इसका उत्तर हमें मिल रहा है यहाँ पर ऋण इकतीस। और अब आगे हमें इसमें जोड़ने हैं उनतीस और। तो यहाँ पर हमें उनतीस और जोड़ने हैं। अब जो उनतीस है वो एक धनात्मक संख्या है और अभी हम हैं यहाँ पर इस बिंदु पर। तो यहाँ से अगर हम उनतीस स्थान दाईं तरफ जाएंगे तो समझो हम कुछ यहाँ पर पहुंचते हैं और ये जो नारंगी एरो है इसकी जो लंबाई है वो है उनतीस। तो हम इस बिंदु से उनतीस स्थान दाईं तरफ पहुंचे हैं, तो हम पहुंचेंगे इस बिंदु पर। अब इस बिंदु पर कौन सी संख्या है ये पता करने के लिए हम एक काम कर सकते हैं। तो यहां पर देखो तो शून्य से ये जो गुलाबी एरो है ये इकतीस स्थान बाईं तरफ है और यहां से इस बिंदु से ये जो नारंगी एरो है ये उनतीस स्थान दाईं तरफ है। तो अगर हमें शून्य से इस पीले बिंदु तक पहुंचना है तो यहां पर हमें इस गुलाबी एरो की लंबाई में से ये नारंगी एरो की लंबाई घटानी होगी, यानी कि यहां पर हमें इकतीस में से उनतीस को घटाना होगा। तो यहां पर हमें इकतीस में से घटाना है उनतीस को। तो चलो देखते हैं इकतीस में से उनतीस घटाने पर हमें क्या मिलता है। तो यहाँ पर हमारे पास एक इकाई है और यहाँ पर हमारे पास नौ इकाइयाँ हैं, तो एक इकाई में से नौ इकाइयाँ तो हम नहीं घटा पाएंगे। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमारे पास तीन दहाइयाँ हैं और यहाँ पर हमारे पास दो दहाइयाँ हैं। तो एक काम करते हैं, इस तीन दहाई में से एक दहाई हम उधार ले लेते हैं, तो यहाँ रह जाएगी सिर्फ दो दहाइयाँ, और जो एक दहाई हमने उधार ली है वो हम ले लेते हैं इकाई के स्थान पर। तो एक दहाई बराबर होती है दस इकाइयों के, तो वो दस इकाई और ये एक इकाई, तो यहाँ पर कुल आ जाएंगी ग्यारह इकाइयाँ। तो इकतीस जो है वो बराबर है यहाँ पर दो दहाइयों के और ग्यारह इकाइयों के। अब ग्यारह इकाइयों में से नौ इकाइयाँ हम घटा सकते हैं, तो यहाँ पर ग्यारह में से जब नौ घटेगा तो हमें उत्तर मिलेगा दो, और यहाँ पर दो दहाइयों में से दो दहाइयाँ घटाने पर हमारे पास कोई भी दहाई नहीं बचेगी। तो यानी कि इकतीस ऋण उनतीस हमें मिल रहा है दो। तो यानी कि ये पीले एरो की जो लंबाई है वो है दो इकाइयां, लेकिन ये जो पीला एरो है ये बाईं तरफ है, तो ये जो संख्या होगी ये होगी ऋण दो। तो यहां पर जब हमने पंद्रह में ऋण छियालीस जोड़ा तो हमें उत्तर मिला ऋण इकतीस, और जब उसमें हमने उनतीस जोड़ा तो हमें उत्तर मिल रहा है ऋण दो। तो यानी कि पंद्रह ऋण छियालीस और उनतीस का जो कुल योगफल है वो है ऋण दो। तो यहां पर हमने इन तीन संख्याओं का योगफल ज्ञात किया संख्या रेखा के जरिए और उत्तर हमें मिला ऋण दो।